एक राज्य में दो बहने रहती थी, उनकी उम्र बहुत ज़ादा थी, वो बुली उच्चुकी थी और उनकी शादी नहीं हुई थी, मगर उनमें से एक बहुत अच्छा गाती थी, एक बार वो गा रही थी उसका गाना राजा को सुनाई देता है, वो गाना सुनके मध्धमु खायेगी, राजा सोचता है कि लड़की शर्मा रही है, वो चला जाता है, बुली अपना एक उंगली में कपड़ा बांध के रखती है ताकि उसकी उंगली एक लड़की की उंगली की तरह लगे, मगर कोई फर्क नहीं पढ़ता एक हाफता बीच जाता है, राजा उन लोग बोलता है, वो बोलती है कि वो एक शर्ट में आएगी महल की लाइट बंध हो और कोई भी रोशनी ना हो, राजा मान जाता है मगर उसकी स्किन जवान नहीं थी, वो जूल रही थी तो उसकी बहन ने उसकी स्किन को गोन से चिपका दिया, वो राजा के यहां जाती है और रा की टेहनी के सहारे बच जाती है, उधर से एक जादूगर्नी गुजर रही थी, वो उससे जवान कर देती है, राजा शिकार करने के लिए निकलता है और उसकी नजर उसपर पढ़ती है और उसे उससे प्यार हो जाता है, वो उससे शादी के लिए प्रपोस करता है, वो मान शादी में वो अपनी बहन को बुलाती है उसकी बहन पूछती है कि वो जवान कैसे हो गई वो बोलती है कि उसने अपनी पुरानी स्केन उतरवा दी उसकी बहन इस बात को सच मान लेती है वो लोहार के पास जाती है और बोलती है कि वो उससे सोने का हार देगी अगर वो उसकी खाल उतार देगा लोहार बेवकूफ था, वो मान जाता है और उससे जंगल में ले जाता है और उससे बांध देता है और उसकी खाल उतार देता है और वो मर जाती है उधर उसकी बहन के उपर जो जादू किया गया था वो भी खतम होने लगता है और उसकी स्किन बदलने लगती है और वो वहाँ से भाग जाती है